कुछ दिन पहले 36 गड़ के एक शहर रायगड जो जिंदल समू के नाम से जाना जाता है रायगड में मेरा एक प्रोग्राम था जो कि वहाँ के स्थानी इनर्विल कलब ने आयुजित किया था उस प्रोग्राम के दौरान मैंने एक एक मिनट की बहुत सारी सक्सेस हैबिट्स बताई थी तो उसमें एक और्डियंस लास्ट के क्वेश्चन अंसर सेशन में खड़ी हुई महिला थी लगबग पचास के आसपास की एज होगी वो खड़ियों के कहती हैं कि पाटनी साब आप इतनी बाते कर रहे हैं सब बाते अर्थ हीन है बेकार है मैंने बुला क्यों मैं जानती हूँ मैंने अपने जीवन में कितनी तकलीफे जहली है इतनी तकलीफ जेल के मैंने अपने बच्चों को बढ़ा किया क्या नहीं किया अपने बच्चों के लिए जो कुछ था एक एक पल बच्चों के लिए जिया आज मेरे साथ कोई नहीं है वो सब छोड़ के चले गए ऐसे लोगों के लिए आप कुछ क्यों नहीं करते हैं ऐसे लोगों के साथ क्या करना चाहिए साथियों चिंतन का भी विशय है चिंता का भी विशय है एक माता पिता मैं ये तब तक नहीं समझता था जब तक मैं फादर नहीं बना मेरी जिन्दगी में दो बहुत प्यारे बच्चें एक बेटा है और एक बिटिया है बेटा बड़ा है जब वो हुआ तो मेरे को समझ आया आप पिता बनना क्या होता है मुझे लगता है उसके बाद हमारे जीवन का हर निनन उसके हिसाब से हुआ यहां जाने से वो रोता है वहां नहीं जाएंगे वहां जाने से वो हसता है तो वहां जाएंगे उसको इस तरीके की पिक्चरे पसंदे तो ऐसी पिक्चरे जाएंगे उसको मॉल में जाना पसंदे तो मॉल में जाएंगे उसके लिए घुड़ा बनेंगे वो पीट पे घुड़ा बनके चड़ेगा हमारे कपड़ों पे सूसू करेगा वो बुलेगा मैं ये खाऊंगा तो उसको खिलाएंगे अपनी कोई जरुरत पूरी हो नहों अपनी इक्षा अधूरी रह जाए लेकिन उसकी जो इक्षा होई वो पूरी करेंगे और मैं ही नहीं मुझे लगता है दुनिया का हर माबाप अपनी सामर्थ में अपने बच्चे की हर इक्षा पूरी करता है फिर बच्चे ऐसा क्यों करते हैं एक दिन जब वो बड़े हो जाते हैं तो वो अलग घर बसाने की क्यों सोच लेते हैं चलिए अलग घर बसा भी लिया वो डिस्कनेक्ट होने की क्यों सोच लेते हैं कोई पत्नी अपने पती के कहने पर कोई पती अपनी पत्नी के कहने पर अपने माबाप को क्यों छोड़ देता है इसने पैदा किया, इतना बड़ा किया, एक के दुख उठाया, हर सुखी उनसे जुड़ा था, सच कहूं तो संतान होने के बाद माता पिता के जीवानी नहीं रह जाता, संतान हसता है तो वो हसते हैं, और संतान रोती है तो वो रोते हैं, फिर बच्चे ऐसा क्यों करते हैं, जो की कहीं नहीं नहीं जॉब पर लगा था वो अपनी टेबल पर काम कर रहा था अचानक छत में कुछ खड़खडाने की आवाज आई पीता ने उससे का बेटा छत में कुछ आवाज आ रही है देखो कुछ गलत नहों जाए बेटा ने का पिता जी कोई बात नहीं अब बैठिये ऐसी बिल्ली बिल्ली होगी थोड़ी दिर बाद फिर आवाज बढ़ी पिता ने का बेटा आवाज देखो बढ़ गई है बेटा बहुत चोरिया होरी आस पर थोड़ा सा देख लो बेटा ने का पिता जी कोई बिल्ली होगी कोई चुहा हो गया हवा से कुछ समान लुड़क गया होगा आप सो जाईए पाँच मिनद बाद फिर जोर की आवाज होई पिता उड़ गये पिता ने का बेटा देख लेता तो अच्छा होता है कुछ हो न जाए और बच्चा जोर से भड़क के कहता है आपको तो नींद आती नहीं है आपको क्या है दिन बर आप सोते रहते हो आपको कोई काम है नहीं मुझे तो काम करने दो अरे जो होगा मैं देख लोगा आप चुप-चप सोनी क्यों नहीं जाते इतना परिशान क्यों कर रहे हो पिता की आँखे गेले हो गए नम हो गई आँखे हैं पिता चुप रहे है और कुछ मिनडवाद हो कहते हैं बच्चे से बेटा तुने बच्पन में मुझसे हजार परशन किये लाख परशन किये आस्मान नीला क्यों होता है बारिश कैसे होती है सूरज कैसे उगता है चंदा मामा में कौन रहता है गाड़ी कैसे चलती है पतं कैसे उड़ती है बेटा मैं तेरे हर प्रशन का जवाब देता रहा कभी नई जानता था तो जूट मुट का देता रहा कभी कहीं से पूच के देता रहा कहीं भी कहीं से पता करके देता रहा बेटा मैं तेरे पर कभी गुस्सा नहीं हुआ कि आस्मान नीला क्यों होता है तो तेरे को क्या करना है उससे पिटा मैंने कभी नहीं कहा और आज तो मेरी छोटी सी बात से बुरा मान गया है यही तो सच्चा है यह दुनिया की एक संतान के लिए माता पिता अपना हर सुखदाओं पे लगा देते हैं वही संतान बाद में ज श्वास घात है यह गलत है यह जितना आपकी सामर्थ हो उतना आपको करना जी है मैं यह नहीं कहता कि आप स्रवन कुमार बन जाए और कांधे पर उठा कर लेके जाए लेकिन जितनी आपकी सामर्थ हो उतना आपका दाइत वो बनता है और आपके माता पिता मौडन नहीं है तो संकोच मत करिये वो modern इसलिए नहीं के हैं क्योंकि वो उतने समर्द नहीं थे उनके पास वो luxuries नहीं थी उनको English बोलना नहीं आता तो शर्म मत करिये क्योंकि उस समय English Medium School नहीं थे और थे भी तो उनकी छमता नहीं थी छमता होती तो क्यों भला वो हलके रहते हैं लेकिन आप ये तो सोचो कि उन्होंने आपके लिए क्या किया उन्होंने ये तो सोच किया कि आपको इत्ता समर्थवान बना दिया अब आपका क्या दाइत वे छोड़ के चले जाएं अब आपका क्या दाइत वे बुढ़ापे में जब उनको किसी के साथ की सबसे ज़्यादा जुरूरत है अरे किसी जॉब की वज़े से, असाइन्मेंट्स की वज़े से पास न रह पाएं तो हर दिन एक फोन तो कर सकते हैं हर कुछ महिने में मिलने तो आ सकते हैं सारी वेवस्था हैं तो जुटा के दे सकते हैं कि किसी किसम की कोई तकलीफ न हो जाए बागबान पिक्चर आपने देखी होगी उसे उसमें आज भी अमिताब बचन का एक सीन याद आता है जब चश्मा बनाने के लिए उनका बेटा कहता है अभी पैसे नहीं है काम चला लो और छोटा सा बच्चा पैसे लाके देता है कि पापा पहले दादा जी पहले चश्मे बना लो आपके पास अपनी लग्जरी के लिए पैसा है अपनी गाड़ी बदलने के लिए पैसा है अपना बंगला बदलने के लिए पैसा है नए इंटीरियर कराने के लिए पैसा है मौल जाने के लिए पैसा है लेकिन माब आपकी सेवा करने के लिए ना तो आपके पास पैसा है ना तो आपके पास वक्त है सिर्फ एक प्रश्ण है यदि आपकी संतान ने ऐसा किया तो आप क्या करेंगे यदि आपकी संतान ने ऐसा किया तो आप क्या करेंगे आप बोलेंगे नहीं मेरी संतान तो करी नहीं सकती लेकिन आपके माबापने भी तो यह नहीं सोचा था था ना पैसा करेंगे, नहीं तो आपको दूद क्यों पिलाते हैं, आपको बड़ा क्यों करते हैं, जब एक दिन विश्वास घात लेना था तो, आज आप जो कर रहे हैं ना, वो कल आपके साथ भी हो सकता है, सोचिए, गणेश जी ने माता पिता के तीन चक्कर लगा लिये थे, और उसी से उनका दुनिया का सारा चक्कर हो गया था, माता पिता हैं, ये भी भाग्य की बात है, मैं जादा जानता हूँ, मेरे पिता का निधन जब मैं बहुत छोटा था तब हो गया था, और जब मैं सामर्थ वान हुआ तो मेरी माता का निधन हो गया, मैं सानुबूती के लिए नहीं कह रहा हूँ, मैं दुर्भागिशाली मानता हूँ, कि आज मैं जहां भी हूँ, जिस मुकाम पर भी हूँ, जितना सक्छम भी हूँ, मेरे घर में कोई बड़ा नहीं है वो बाटने के लिए, और वो कमी खलती है हर पल, आज आपके पास है, तो ग्रांटेड मत लीजिए, आप किसी देश में जॉप कर रहे हूँ, किसी शेहर में जॉप कर रहे हूँ, एक कॉल अपने माबाप को कर सकते हैं, दो मिनट के लिए वाटसेप कम कर देजिए, उस दिन पाच मिनट के लिए फेस्बूक मत देखिए, कर सकते हैं, अपनी सेलरी का कुछ हिस्सा, बिना किसी स्वार्थ के आप अपने माबाप के लिए रिजर्व कर सकते हैं, बिलकुल कर सकते हैं, हक है उनका, और उनकी सारी जरूरते पूरी हो जाएं मैं यह नहीं कह रहा कि आप सब कुछ अपना छोड़के कर दें वो तो संभव नहीं है इस युग में लेकिन जितनी सामर्थ है बिना स्वार्थ के कर सकते हैं आप पूछ के देखें और यदि आपकी संतान ने ऐसा कर दिया ना साथियों हर किसी से मैं कहता हूं अपने माबापक का बहुत आदर करो क्योंकि आपकी संतान वही करेगी जो आपको करते वे देख रही है आप माबापका अनादर करो और अपनी संतान से कहो मेरा आदर करना संभव नहीं है आप माबाप के लिए कमजोर खाना खिलाओ, माबाप के लिए कमजोर बरतन रखो, माबाप के लिए अलग वैवस्था रखो, अपने लिए सुपर डुपर वैवस्था रखो, वो भी संतान देख रही याद रखना याद रखना तो बहुत आदर करिए रोज सुबा पैर छुए यदि आप साथ में रहते तो पैर छू के अपने काम पर निकलिए हफते में एक दिन दो दिन घंटा दो घंटा वक्त दीजिए बिना बाद बैठिए हफते में एक आद दिन अपनी मम्मी की गोद में सिर रखके बैठ जाईए बोलिए मेरे सिर पे आज मालिश कर दो गप मार लिजे जैसा मारते थे वैसे ही खेल लिजे जैसे बचपन में खेलते थे हफते में एक दिन दो घंटे तो बनता है यार उतना बनता है उन्होंने किया है उतना कर सकते हैं उनके सुक सुविधा की वैवस्था कर सकते हैं साल में चार ट्रिप अपनी घुमने जाईए एक ट्रिप उनको भी तो लेके जा सकते हैं वो धर्म करना चाहे तो धर्मिक जगा पे ले जा सकते हैं और ले जा सकते हैं लेकिन ले जा सकते हैं ना कुछ ऐसा कीजिए ना कि आपके माबाप अपनी प्रार्थना में कहें कि हे भगवान हर जन में मुझे ऐसी संतान देना और आपकी संतान आपको देखकर कहें कि मेरे पापा मेरी मम्मी मेरे पापा अपने माता पिता का मेरी मम्म अपने साथ ससुर का जिस तरीके से आदर सम्मान करती है मैं भी वही करूँ यही तो संसकार है और क्या है संसकार जिसने आपको पैदा किया जिसने अपनी पूरी जिंदगी होम कर दी आपके लिए आप उसके नहीं हुए तो फिर आप किसके हुए तो साथियो अब तक जो हुआ सो हुआ कहीं कमी छूटी गोली मारो भूल जाओ आज से शुरू कर सकते हैं यदि अपना जीवन बनाना है तो अपने माता पिता से प्रेम करिए यदि खुद आदर पाना है तो माता पिता का आदर करिए मुझे विश्वास है आज इस वीडियो को देखकर लाखो करोडो लोग एक बार फिर अपने माता पिता के लिए वक्त निकालेंगे और इससे बड़ा उपहार मेरे लिए कुछ ने होगा ये वीडियो मेरी जिन्दगी की सबसे किमती वीडियो में से एक है